प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। अर्धवार्षिक परीक्षा का आपका पेपर 10 तारीख को होगा। 10 जनवरी का पेपर आपका 80 नंबर का विषय संस्कृत कक्षा 11वीं अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23। जी हाँ विद्यार्थियों, 80 नंबर का पेपर रहेगा। समय आपको 3 घंटे मिलेंगे। सभी प्रश्नों को करना अनिवार्य रहेगा, सभी प्रश्नों को करना है। यहाँ पर मैं एक आपको पूरा का पूरा जो आपका पेपर आने वाला है, किस प्रकार से आने वाला है, किस ब्लूप्रिंट पर आपका पेपर बनने वाला है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जल्दी से जितने भी विद्यार्थी हमारे कक्षा 11वीं वाले इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा यदि आपको अच्छे अंक प्राप्त करना है। जी हाँ दोस्तों, और यदि टाइम पास करना है तो बिल्कुल आप टाइम पास भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो अच्छे विद्यार्थी हैं, जो अच्छे स्टडी कर रहे हैं अच्छे तरीके से, जो क्वेश्चन आंसरों को पढ़ रहे हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पूरा पीडीएफ के साथ आपको मिलने वाला है। चलिए तो हम बिना देर के स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देखेंगे, उससे पहले आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जितने भी दोस्त हमारे कक्षा 11वीं वाले इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी से रिक्वेस्ट है एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्वेश्चन क्रमांक 1 से लेकर 23 तक का संपूर्ण सॉल्यूशन बताने वाला हूं। ये प्रश्न आपके पेपर में आपको देखने को मिलने वाले हैं। चलिए तो हम बिना देर के स्टार्ट करते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देखेंगे। सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि अधोलिखितेषु बहुव्रीहि समास अस्ति। आगे जो पद लिखे गए उनमें से कौन सा बहुव्रीहि समास का उदाहरण है? बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। तो देखिए, मैं बहुत सारे एक ही क्वेश्चन से आपके बहुत सारे क्वेश्चन कंप्लीट करवाऊंगा। पितरों में आपका कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। नील कमल में कौन सा है? कर्मधारय है। और अद्वितीय में कौन सा है? नन तत्पुरुष समास है। दशानन में कौन सा है? बहुव्रीहि समास है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास। एक क्वेश्चन से आपके सभी क्वेश्चनों को मैं कंप्लीट कराऊंगा। जितने भी दोस्त हमारे कक्षा 11वीं वाले जुड़ चुके हैं, आप सभी से रिक्वेस्ट एक बार फिर कर रहे हैं कि लाइव क्लास में जुड़ जाइए, लाइव क्लास में जुड़ जाइए और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि आपके लिए ये वीडियो रामबाण सिद्ध होगा, आपको अच्छे अंक दिलाएगा। क्वेश्चन क्रमांक दूसरा, पंचपात्रम इत्यत्र इत्यस्य समास अस्ति। पंचपात्र में समास बताना है। तो देखिए पंचपात्र में जो समास होता है, पंचानाम पात्राणाम समाहार, तो यहाँ पर जो समास होता है वो होता है कौन सा? द्विगु समास। नोट कर लीजिएगा, अपने हाथ में कॉपी और पेन रखिएगा। बाण हता, ये क्या है? बाण हता, बाण हता इत्यस्मिन् पदे समास अस्ति। तो बाण हता में कौन सा समास है? देखिए बाण हता में जो समास है कि बाण से हता, बाणेन हता, इसका समास विग्रह क्या हो जाएगा? बाणेन हता, बाणेन हता।
बाणेन हता, तो यहाँ पर बाणेन हता में कौन सा समास हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास यहाँ पर का वाला ऑप्शन आपका था तत्पुरुष समास, तो तत्पुरुष समास आप लगा लीजिएगा, लिख लीजिएगा बाणेन, बाण हता में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है नमस्ते में संधि बताना है। नमस्ते में कौन सी संधि है और इसका संधि विच्छेद मैं बता देता हूँ। देखिए नमाधन ते, नमाधन ते क्या बन जाएगा? नमस्ते। तो यहाँ पर जो संधि है वो है विसर्ग संधि। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अनादर इत्यस्मिन् पदे समास अस्ति। अनादर इत्यस्मिन् पदे समास अस्ति। अनादर इत्यस्मिन् पदे समास अस्ति। तो यहाँ पर क्या होगा? देखिए अनधन आदर, तो यहाँ पर आपका जो समास हो जाएगा वो हो जाएगा अव्ययीभाव समास। और अव्ययीभाव समास से पहले अगर हमारा नन तत्पुरुष समास भी ऑप्शन में है तो आपका यहाँ पर जो समास होगा वो होगा नन तत्पुरुष समास। चलिए क्वेश्चन नंबर दो की ओर हम बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका जो दूसरा है इसमें भी आपको विकल्प चुनकर लिखना है। ग्यारहवीं और बारहवीं वाले हमारे जितने विद्यार्थी हैं आप लोगों के लिए हमने एक से बढ़कर एक वीडियो अपलोड कर दिए हैं, तो जो भी बच्चे इन वीडियोस को देख रहे हैं एक बार अपने सभी दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पहला, अधोलिखितेषु अव्ययम अस्ति। आगे जो पद लिखे गए उनमें से कौन सा अव्यय है? तो यहाँ पर देखिए पठती क्रिया है, गमनम हमारा क्रिया है, अद्य जो कहे है हमारा क्रिया है, अव्यय है, सॉरी क्या है, अव्यय है। तो करेक्ट आंसर आपका अव्यय इसमें हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। तंत्र तत्र बालका क्रीडन्ति अस्मिन् वाक्ये अव्ययम अस्ति। तो यहाँ पर आपको क्या बताना है, अव्यय बताना है। तो यहाँ पर देखिए बाल, बालका तो हमारी क्या है, संज्ञा, ये हमारी क्रिया है। तो तत्र क्या हो जाएगा हमारा, ये तंत्र नहीं तत्र है, तत्र हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, अव्यय हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या लगा देंगे आप, तत्र लगा देंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। प्राचार्य पदे उपसर्ग अस्ति, प्राचार्य में उपसर्ग है, तो प्राचार्य में कौन सा उपसर्ग है? तो देखिए यहाँ पर दीर्घ संधि है, प्रादन आचार्य, मूल शब्द आचार्य है और प्रा उपसर्ग है, तो यहाँ पर प्रा देख लो अब कहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है, खा वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। पूरा पेपर सॉल्यूशन के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अधोलिखितेषु अव्ययम नास्ति। आगे जो पद लिखे गए उनमें से कौन सा अव्यय नहीं है? देखिए ये भी अव्यय है, ये भी है, ये भी है, लेकिन राम जो है अव्यय नहीं है, तो यही करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन को देख लो। अगला क्वेश्चन भी आपका ये है, थर्ड वाला, उचित विकल्प चुनकर लिखना है। पटती, पटती में लकार बताना है। पटती इत्यत्र लकार अस्ति, पटती में लकार बताना है, तो पटती में जो लकार है वो है लट लकार, लट लकार आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अस्तु में आपको क्या बताना है? धातु बताना है। तो अस्तु में जो धातु है वो है आपकी आस धातु, ठीक है, आस धातु आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, गच्छति इत्यत्र वचनमस्ति, गच्छति में वच, वचन बताना है, तो गच्छति में जो वचन है दोस्तों वो है एक वचन। अब मैं आपको डायरेक्ट करेक्ट आंसर जल्दी से बता देता हूँ, क्योंकि वीडियो हमारा काफ़ी बड़ा हो जाएगा और आपको पूरा पेपर भी सॉल्यूशन के साथ बताना है। अब यत्र पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता भवति, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? यत्र पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता भवति, तो देवस्तु हीनस्तु नार्यस्तु, तो जहाँ पर पूजा होती है किसकी? नार्यस्तु। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, तो ग वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, वचनम श्रेय भवति, कौन से वचन श्रेष्ठ होते हैं? तो सज्जनस्य, सज्जन के वचन क्या होते हैं? श्रेष्ठ होते हैं। अगला क्वेश्चन, त्रियनाम प्रश्न नाम उत्तराणि एक वाक्य लिखत, तीन प्रश्नों के उत्तर आपको किसमें देना है? एक वाक्य में देना है। मंत्रा कीदृशी भवति, वेदस्य मुखम किम स्मृतम, और पुष्करणीयः नाम किम आसीत्, और यहाँ पर वसंते कायाग्नि का बाधते, और बाला बालाय किम रोचते। यहाँ पर ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं सातवां देख लो, सभी क्वेश्चन के आंसर मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, महाभारते पर्वाणि सन्ति, महाभारत में कितने पर, पर्व है? सप्त या अष्टादश। पुराणी सन्ति, पुराण कितने हैं? जिसके बाद में अगला क्वेश्चन, रामायणस्य रचिता का, तो ये तो सब जानते ही हैं आप सभी, वाल्मीकि। और कालिदासस्य उपमा। और आगे देखिएगा, सभी क्वेश्चन के आंसर आपको मिलने वाले हैं विद सॉल्यूशन। यहाँ पर रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, ठीक है। तो न उभया उभयता नदी संति, तो यहाँ पर क्या लगाना है आपको? तृतीय विभक्ति लगाना है। अगला देखिएगा, बाला जनकेन से गच्छति का आपणम, आपणम मतलब बाजार। अब क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर वापस अब संधि विच्छेद करके बताना है, आंसर सही अब आप लोगों को मिल जाएंगे। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इसका जो भृत्यस्य का संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? भृत्य च हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे तो यहाँ पर इसका भी आपको आंसर यहाँ पर देखने को मिल रहा है, अनुरक्तश्च, तो अनुरक्त धन च आपका हो जाएगा। और सूर धन च, तो इसका क्या हो जाएगा? सूर धन च, ठीक है, ये आंसर आपको मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। सभी विद्यार्थी ध्यान दीजिएगा, जितने भी इसमें जो ऑप्शन है, तीसरे वाले में जो ऑप्शन है कोई सा भी आपका सही नहीं है इसमें, इसलिए आपका आंसर क्या होगा?
यहाँ पर देखिएगा इसका सही क्या होगा, सूरस्या, और इसमें ऑप्शन कोई नहीं है, ठीक है, यहाँ पर दे रखा है ना को अपि। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, यहाँ पर प्रत्यय बताना है, तो प्रत्यय से भी क्वेश्चन है, पूरा पेपर सॉल्यूशन के साथ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जो भी बच्चे हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, देखिए जिन्होंने भी अभी तक वीडियो को शेयर नहीं करा है, एक बार अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही शेयर करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि बेल आइकन के बटन के साथ आप दबा लेंगे घंटी को, तो दोस्तों आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। क्वेश्चन देखते जाइए और आंसर को नोट करते जाइए। अगला क्वेश्चन आपका, तस्य आहार इत्यस्य पूर्ण पदम अस्ति। तस्य को और आहार को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा, तो ये बन जाएगा तस्या आहार। अगले क्वेश्चन को बढ़ते जाइए, देखते जाइए। इसके आगे के क्वेश्चन मैं आपको टेलीग्राम पर देने वाला हूँ। जितने भी स्टूडेंट्स जुड़ रहे हैं टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ आप अच्छे से डाउनलोड कर लेना और अच्छे से तैयारी अपनी कर सकते हैं। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आपकी क्लास के अन्य सब्जेक्ट आपको जल्दी ही इसी चैनल पर मिलने वाले हैं, तो आप सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद। Thanks for watching. Take care. God bless you all.